हेलो दोस्तों, आज आप लोगों को फिर कहने पर ही आप लोगों के प्रीमियस पेपर के RRC GROUP D के प्रश्नों को सीरीज लेके आया हूँ, हल कराने वाला हूँ। देखिए, बीच में मैंने बंद कर दिया था हल कराना, क्योंकि आप लोग पढ़ाई से रिलेटेड वीडियो बहुत कम ही देखना चाहते थे। आप लोगों को चाहिए था RRC GROUP D का exam कब होगा, NTPC कट ऑफ कितनी जाएगी। आप लोग ये सारी चीज़ें बहुत देखते हैं, जो कि ये कोई फैक्ट नहीं है। ये आपका जो होना है वो निर्णय है आपका। अगर रिजल्ट आएगा तो पता चल जाएगा कट ऑफ कितनी जाएगी, exam date अनाउंस होगी सबको पता चल जाएगी कब है। तो आप लोग फिर भी फालतू की चीज़ें बहुत देखना चाहते थे, इसलिए मैं भी थोड़ा उससे रिलेटेड वीडियो बना रहा था, जो कि आप लोगों को ऐसी नहीं करना चाहिए, पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। लेकिन आप लोगों के कहने पर फिर से मैंने एक बार पढ़ाई के रिलेटेड जो प्रीवियस पेपर की सीरीज़ को स्टार्ट कर रहा हूँ। जिन लोगों ने पिछला वीडियो नहीं देखा देख लीजिएगा, और जिन लोगों ने आप लोगों को नए हैं सब्सक्राइब भी करिएगा। रेगुलर आप लोगों का क्लास फिर से चालू होगी। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, एक परीक्षा में 40 छात्रों द्वारा प्राप्त किए गए अंकों का माध्य बहत्तर पॉइंट फाइव है। बाद में यह पता चला कि गलती से एक छात्र के अंक चौरासी की जगह 48 लिखे गए थे। सही माध्य ज्ञात कीजिए। एक चीज़ आप इस प्रश्नों में याद रखिएगा, कैसे हल करना है, exam में कैसे बैठे हैं, ये कैसे हल करना है, और क्वेश्चन को तो पहले ध्यान से पढ़ना है। देखिए कुछ नहीं करना, बहुत अच्छा तरीका है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए हम पहले देखते हैं कि सही कितना है, हमारा कितना लिखा गया है, चौरासी लिखा गया, ठीक है, सही तो चौरासी है, लेकिन इसके बदले में क्या लिखा गया, अड़तालीस। ये चीज़ें लिख दिए। अब हम जब ये चीज़ें लिख देते हैं तो हम ये देखते हैं इनके बीच अंतर कितने का है, इनके बीच अंतर कितने का है। देखिए यहाँ से जाएगा नहीं तो चौदह में से आठ जाएगा छः, यहाँ हो जाएगा सात, सात में से चार जाएगा तीन। अब इसी को जो छत्तीस आया इसी को क्या करते हैं हम, जो टोटल हमारा छात्र है उनसे भाग करते हैं। टोटल छात्र कितने हैं, चालीस, तो इसको भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका ये, देखिए चार नवाई छत्तीस, चार दहम में चालीस, तो ये आ जाएगा हमारा बराबर में पॉइंट नाइन आ जाएगा। ये पॉइंट नाइन क्या करेंगे, अब ये बहत्तर पॉइंट फाइव में क्या करना, ऐड करना या घटाना है। तो एक बात याद रखिएगा, अगर हमारा शुरू वाला मान अधिक है और लास्ट वाला मान कम है तो शुरू वाले मान पे हमेशा ध्यान देना, ध्यान से समझिएगा नहीं गलती हो जाएगी। अगर शुरू का मान ज़्यादा है तो आंसर ज़्यादा आएगा, शुरू का मान कम है तो आंसर कम आएगा, ये बात याद रखिए हमेशा। देखिए शुरू का मान चौरासी है, ठीक है, ये पहले वाला मान चौरासी है, लास्ट वाला मान अड़तालीस है, तो हमको ज़्यादा है तो ज़्यादा मान लाना पड़ेगा। तो बहत्तर पॉइंट फाइव में हम क्या करेंगे, पॉइंट नाइन ऐड करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा तिहत्तर पॉइंट फोर, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी सही है। ध्यान से समझिएगा, एक बार फिर से बता दे रहा हूँ। देखिए ये प्रश्न क्या करना है, इसमें हमें सिर्फ इसका कोई मतलब नहीं, इसमें ऐड करना घटाना, यही दो चीज़ करना, ऐड करना घटाना। माध्य में हमें जो करना है ये चौरासी और क्या करना है हमको इस अड़तालीस के बीच में करना है।
ज़्यादा इसके क्या करेंगे, इसका अंतर कितना है, छत्तीस का अंतर है। अब इसको क्या करते हैं, टोटल चालीस से भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा, पॉइंट नाइन। तो हमने क्या बताया, जोड़ते कब हैं घटाते कब हैं। जब शुरू का मान ज़्यादा है, देखिए शुरू का मान चौरासी है, लास्ट का मान अड़तालीस है। अगर शुरू का मान कम होता तो बहत्तर पॉइंट फाइव में से घटा देते, लेकिन शुरू का मान ज़्यादा है तो क्या करेंगे, हमको ज़्यादा ही आंसर लाना है। जब शुरू का मान ज़्यादा होगा तो ज़्यादा ही आंसर लाएंगे, इसको जोड़ेंगे तो तिहत्तर पॉइंट फोर आ जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी सही है। कोई एक्स वाई मानना नहीं है, आप exam में बैठे रहते तो ऐसे ही करते, सेकंडों में हल हो जाता। देखिए नहीं समझ में आता ना तो आप पुराना वीडियो देखिएगा, बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा, क्योंकि जो नए रहते हैं किसी का भी पहली बार वीडियो देखते उतना अच्छे से समझ में नहीं आता है। लेकिन आप लोग रेगुलर अगर देखते रहेंगे तो मैं उम्मीद करता हूँ मैथ का डर जो है आपका ख़त्म हो जाएगा। और जो ये इतने सिंपल से टाइप के प्रश्न है, एक्स वाई मानने की ज़रूरत नहीं है। और देखिए सेकेंड क्वेश्चन है हमारा, इसमें क्या बोला गया है, सरल करें ए की पावर सिक्स, ए की पावर माइनस चार, एक पावर थ्री। देखिए लिखा क्या गया है, ए की पावर सिक्स गुणे ए की पावर माइनस चार और ये भाग में लिखा गया है ए की पावर थ्री। तो ये बहुत सिंपल सा प्रश्न है। हम क्या करते हैं, जो भाग रहता है उसको बटे में ले आते हैं। तो देखिए ए की पावर सिक्स गुणे ए की पावर कितना हो जाएगा माइनस चार और बटे में क्या आ जाएगा ए की पावर थ्री। तो देखिए थ्री से थ्री कट जाएगा, छः हो जाएगा, तो ऊपर कितना बचेगा ए की पावर माइनस वन। तो ए की पावर माइनस वन को हम क्या लिख सकते हैं, वन अपान ए, ठीक है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। देखिए दो टाइप के स्टूडेंट होते हैं जो इतना विस्तार से करते हैं, दूसरे स्टूडेंट जो होते हैं यहाँ पर देखते क्या करते हैं, इसके भाग में ले जाते, यहाँ तीन हो जाता, तीन हो जाता तो यहाँ देखते माइनस वन बचा, तो देखते माइनस वन किसी भी ऑप्शन में नहीं तो इसको बटे में ले जाएंगे तो वन अपान ए हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। देखिए जितना भी हो सके आप यूनिक मेथड लगाइए, कम समय में करने की कोशिश करिए ताकि आप exam को क्वालिफाई कर जाएँ, क्योंकि जो exam होता है बहुत सारे स्टूडेंट रहते हैं उनको बहुत अच्छे से आता है, लेकिन वो टाइम मैनेजमेंट का ध्यान नहीं कर पाते और वो प्रश्नों को नहीं कर पाते हैं। देखिए एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि आप लोग ये कटाफ हो ग्रुप डी के exam date के चक्कर में मत पड़िए, क्योंकि बहुत सारे लोग देखते हैं उस पर वीडियो पे बहुत व्यू आते हैं, बहुत देखते हैं, जो कि ऐसा नहीं है। आप लोगों को पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। आप आ, कितने दिनों से कितने सालों से चीज़ें देखते आ रहे हैं कि ग्रुप डी का exam, NTPC का कटाफ, बहुत सारी चीज़ें लोग वीडियो बनाते रहते हैं, लेकिन आप पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान दीजिए। देखना ज़रूरी है लेकिन पढ़ाई के वीडियो ज़्यादा देखिए। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, ए को चालीस दिन में काम मतलब काम को समाप्त कर सकता है, बी उसी काम को तीस दिन में समाप्त कर सकता है, दोनों मिलकर यह काम कितने दिन में समय, कितने समय लगेगा। देखिए बहुत सिंपल सा प्रश्न है, बेसिक सा प्रश्न है। ए का कितना है चालीस है, बी का कितना है तीस है, ठीक है, तो इन दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा एक सौ बीस हो जाएगा। जब इसको भाग करेंगे तो यहाँ चार आ जाएगा, यहाँ तीन आ जाएगा, तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा सात। तो एक सौ बीस को जब हम सात से भाग करेंगे तो ये आ जाएगा आपका सत्रह सही एक बटा सात, ठीक है, सत्रह सही एक बटा सात। ऐसा कौन सा ऑप्शन है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए सही है।
देखिए यह प्रश्न बिल्कुल सिंपल सा था, ज़्यादा इसमें कुछ नहीं करना था, सभी लोग कर लेते थे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न में चलते हैं। देखिए ये प्रश्न इतना इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस प्रश्न को आप लोग, मैं कहता हूँ प्रश्न पढ़ते ही आंसर देंगे। बहुत सारे लोग एक्स वाई मानेंगे, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या। देखिए कैसे हल करना सेकेंडों में। दो संख्याओं का महत्तम समापवर्तक 24 है, मतलब एच सी एफ चौबीस है। इनका लघुत्तम समापवर्तक निम्नलिखित में से कौन सा हो सकता है? लघुत्तम, लघुत्तम मतलब एलसीएम। देखिए कभी भी पूछे कौन हो सकता है या बहुत सारे प्रश्न हैं तो आप समझ जाइए हमको तो सिर्फ एक ही मान दिया गया 24, तो हम कैसे निकालेंगे और 24 से कैसे निकालेंगे, तो ऑप्शन की मदद लेते हैं और ऑप्शन में जो 24 से पूरी पूरी तरह विभाजित हो जाएगा वही आपका आंसर होगा। तो देखिए अगर 118 को हम 24 से विभाजित करेंगे तो ये पूरी तरह नहीं विभाजित होगा, ये दशमलव में जा रहा है, ठीक है, तो ये नहीं हो सकता। और हमारा देखिए 144 पूरी तरह से विभाजित हो जाता है क्योंकि ये छः बार जाएगा, तो आपका ऑप्शन नंबर बी सही है। देखिए सेकंडों में हल करने की कोशिश करिए बिना पेन और पेपर के। आप लोग खुद से भी एक बार कोशिश करा करिए हल करने की, ताकि आप लोग स्पीड बहुत अच्छा हो जाए। देखिए ये प्रश्न को मैं नहीं कराऊंगा, बहुत सिंपल सा प्रश्न है, होमवर्क में दे रहा हूँ, करिएगा। और आप लोग कमेंट में होमवर्क के प्रश्नों को करिएगा और आप लोग बताइएगा मैं इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखूं कि नहीं, क्योंकि कुछ बच्चों का कहना था कि सर कंटिन्यू रखिए, तो इसीलिए मैंने इसको किया। लेकिन आप लोग इस चीज़ को देखते नहीं हैं। अगर आप लोगों के लिए अभी कोई बना दे कि NTPC कटाव जाएगी इतना, तो आप लोग उसको ज़रूर देखेंगे। कोई बता देगा ग्रुप डी का exam कल से चालू, तो आप लोग उसको ज़रूर देखेंगे। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे देखते ही रह जाते हैं जो एक एवरेज स्टूडेंट रहता है, रेगुलर कंटिन्यूटी को रखता है, पढ़ाई रखता है, वो अच्छे से स्कोर कर देता है। यही कारण रहता है कि अक्सर आप देखते होंगे पढ़ने वाले बच्चे, exam क्वालिफाई करने वाले बच्चे आपको इस टाइप की वीडियो बहुत कम ही देखते हैं। वो अपना पढ़ाई को कंटिन्यू रखते हैं क्योंकि उनको भी पता है जिस दिन exam date आएगी या रिजल्ट घोषित होगा, कटाफ भी पता चल जाएगी, exam date भी पता चल जाएगा। लेकिन आप लोग इस चीज़ को बहुत देखते हैं, तो इसलिए मैंने बीच में ये सब वीडियो छोड़ के वो बना रहा था। तो आप लोग प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करिएगा कि क्लास कैसी लगी, ताकि आगे सेशन में और ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेके आऊँ। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे इसी तरह के और महत्वपूर्ण क्लास के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, धन्यवाद।